Hello guys, welcome back to my channel. तो अर्ली मॉर्निंग हम लोग उठ के ना फ्रेश हो गए थे। तो मैं दिखा रहा था कैमरा पे मैंने आज आउटफिट क्या पहना। मैंने सिंपल सोबर एच एन एम का ही कपड़ा पहना है। मेरा भाई है ना भाई अभी रेडी हो रहा, वो स्कूल जाने वाला है, ठीक है गाइस। तो हम लोग अभी ब्रेकफास्ट खाने जाएंगे। तो मजनू टीला आप लोगों ने नाम सुना ही होगा, दिल्ली में है। वहाँ पे ना सबसे अच्छा ब्रेकफास्ट मिलता है आमा कैफ़े में। तो shout out to Ama cafe for a beautiful breakfast guys. और एम्बियंस बहुत ही अच्छा है यार, आप लोग ज़रूर एक बार जाइएगा। तो मैं तो फैमिली के साथ आया था और मेरा फैमिली ने ना इंटरनेशनल कुजीन मंगाए थे मॉर्निंग के लिए और सभी कितना खुश है ना यार। मैं फैमिली को खुशी देख के ना मैं भी बहुत ज़्यादा खुश हूँ। और मैंने तो यार इंटरनेशनल ब्रेकफास्ट मंगाया था और काफ़ी स्वादिष्ट था। और वहाँ सीट में भी हमारा कज़न लोग बैठे हैं साथ में, ठीक है। तो अभी हम लोग एयरपोर्ट जाने वाले हैं क्योंकि मेरे बहन का हस्बैंड है ना वो आने वाले हैं, ठीक है। तो मैं मेरा मॉम तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड था, ठीक है। मैं तो नहीं गया था बट मेरा भाई और मेरा बहन साथ में गए थे। तो उसका थोड़ा सा आ, आ, जो एयर एरोप्लेन जो है थोड़ा लेट हो गया था बट हम लोगों ने बातचीत किया और हग वगैरह किया। अब हम लोग वापस भी जाने वाले हैं, अभी टैक्सी भी बुक करना है। तो ठीक है गाइस। और मेरा भाई को लंबा हाइट है ना, उसको देख के वो हस्बैंड हैरान हो गया था। तो अभी टैक्सी लेके वापस मजनू टीला जाने वाले हैं। तो हम लोग रास्ते के बारे में बात कर रहे थे, आपका प्लेन कैसा था, ऐसे कुछ है ना, बात करते करते जा रहे थे। बैक साइड में जो बैठा वो मेरा मॉम और मेरा बहन है, ठीक है। तो अभी घर में जल्दी पहुंचेंगे तो पापा भी वेट कर रहे हैं, ठीक है। और पापा अभी रूम में, पापा सबसे पहले मिलते हुए और साथ में जो हंस रहा है ना वो हमारा कज़न है, ठीक है। और मैं भी काफ़ी हंसा था, मैं ब्लू कलर में मैं टी शर्ट पहना था वो मैं ही हूँ। तो हम लोग है ना अभी डांस करते हुए, क्योंकि मेरा बहन का रिंग सेरेमनी हुआ था, तो हम लोग सब नाच रहे और कूद रहे हैं, मौज रह रहे, क्योंकि ज़िंदगी का मकसद ही है ना खुशी रहना है। तो हम लोग टिबेटन डांस करते हुए, उसके बाद अब डांस करने के बाद तो पेट पूजा भी ज़रूरी है ना भाई। तो हम लोग पेट पूजा करते हुए अभी मेरा मैं ये कह रहा था कि आज तो भरपेट खाएंगे भाई, क्योंकि बहुत ज़्यादा नाचा है ना। तो चावल एक से तो नहीं काम चलेगा, और थोड़ा डालो, ओके इतने से काम चल जाएगा भाई। उसके बाद ग्रीन सब्जी, आ, नो नो ग्रीन सब्जी तो मैं खाता ही नहीं हूँ। उसके बाद वहाँ पे मीट रखे हुए थे, मटन, ठीक है। अब मटन देखी खुशी देखो यार मेरे फेस में, ओ हो हो हो, मज़ा ही मज़ा, मज़ा ही मज़ा। और जो मेरे पास में ही बैठा ना वो मेरा सिस्टर है, ठीक है, सिस्टर मतलब कज़न सिस्टर। तो मैं उसको बोल रहा जल्दी जाओ, वो मेरे से थोड़ा नाराज़ हो गया था, पर कोई बात, हम दोनों के बीच में तो चलते रहता है, ठीक है। अब शाम को है ना हम लोग आ, अभी जो द ललित है ना कनॉट प्लेस में, वहाँ पे जाने वाले थे। तो हम लोग पहली बार आए थे ज़िंदगी में first first time five star hotel, ठीक है। तो मैं इससे पहले ढाबे में ही खाता था, बट फर्स्ट टाइम मैं फाइव स्टार होटल आया हूँ। और वो बहुत ही लग्जरी होटल था यार, फाइव स्टार होटल, ठीक है। इसमें मतलब तरह तरीके के खाने मिलते थे और यहाँ पे कितने तरीके के वाइन रखे हुए थे भाई। मैं हैरान हो गया अंदर आके ना भाई। उसके ऊपर है ना मतलब आदमी लोगों को देख के मैं थोड़ा सा रिचनेस फील कर रहा था अपनी ज़िंदगी में। तो हम लोग तो पुअर से ऊपर आए हैं ना, तो हम लोग अभी तो रिच नहीं हुआ है, बट हम लोग रिच का एक्सपीरियंस ले रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तरह तरीके के पान वगैरह रखे हुए हैं, ठीक है। तो एम्बियंस बहुत ही मस्त था यार, इतना ज़्यादा लग्जरियस था यार। तो हम लोग सब यहाँ पे आए थे खाना खाने के लिए और आ, मेरा बहन का हस्बैंड आया था इसकी खुशी में, ठीक है। तो सभी हम लोगों का कज़न है, ठीक है। और मेरा भाई देखो यार कितना लंबा है यार। और हम लोग सब अभी बिज़ी है। मेरा मॉम में मॉम ने खाना नहीं खाया था, मदर ने, वो थोड़ा डाइट में था, वो थोड़ा गुस्सा भी था, पर कोई बात नहीं। और सब इंजॉयफुली खाना खा के हम लोग निकल गए थे। उसके बाद हम लोग अभी इनोवा क्रिस्टा में ये बुक किया था मजनू टीला से, तो हम लोग जा रहे हैं मनाली के लिए, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर देखिएगा मेरे व्लॉग नेक्स्ट में, तो मैं मनाली में आने के बाद क्या क्या वीडियो बना मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। बट अभी हम लोग सब फैमिली ट्रिप जाने वाले हैं, ठीक है। वो एक गाड़ी बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल था, तो वो थोड़ा महंगा था, बट कोई बात नहीं। और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय, थैंक यू. और Roaming James को सब।